Hello home science competitors, आज हम नए अंदाज में वीडियो पेश करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है और पढ़ने में तो मजा ही आने वाला है। आज का टॉपिक है prebiotics एंड probiotics. ये क्या होते हैं, दोनों में अंतर क्या है और साथ में इसका उदाहरण भी आज हम देखेंगे। prebiotics वो रेशे होते हैं जो कि हमारे शरीर के द्वारा पचाए नहीं जा सकते हैं और ये फलों में, सब्जियों में और लेग्यूम्स में उपस्थित होते हैं। लेग्यूम्स का मतलब है जितने भी फलीदार पौधे हैं, जैसे कि राजमा है, मटर है, सोयाबीन है, बीन्स है, तो इनमें पाए जाते हैं। और ये पोषक तत्व प्रोवाइड करते हैं किसको? गट बैक्टीरिया को, जो कि हमारे पाचन तंत्र में पाए जाते हैं। उनको ये पोषक तत्व प्रदान करने का काम करते हैं और उनको बढ़ने में मदद करते हैं। इसका मतलब है उनकी वृद्धि और विकास में ये मदद करते हैं। probiotics लाइव बैक्टीरिया हैं, इसका मतलब है जीवित जीवाणु हैं जो कि भोज्य पदार्थों में और सप्लीमेंट्स में पाए जाते हैं। सप्लीमेंट्स का मतलब है जो कि हम टैबलेट्स के फॉर्म में लेते हैं या फिर अदर फॉर्म में लेते हैं। और ये प्राकृतिक रूप से खमीरीकृत जो भोज्य पदार्थ होते हैं उनमें पाए जाते हैं और ये अच्छे बैक्टीरिया होते हैं। तो दोनों में जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि prebiotics रेशे होते हैं जो कि पौधों से प्राप्त होते हैं और जो probiotics हैं वो जीवित जीवाणु होते हैं जो कि भोज्य पदार्थों में पाए जाते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हैं। prebiotics में onion, soybean, asparagus, banana, leek, bread, artichoke, garlic आते हैं। probiotics में aged cheese, bitter chocolate, kefir, sour cream, miso soup, pickles, probiotic milk और योगर्ट आते हैं। prebiotics में सारे प्लांट फाइबर्स हैं और probiotics में सारे फर्मेंटेड फूड्स हैं। प्रो, prebiotics में एस्पेरेगस एक तरीके का साग होता है, लीक को हरा प्याज, आर्टिचोक को हाथीचक बोलते हैं। So please subscribe, like, share, comment करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।